रिव्यू करेंगे इस वीडियो में macbery xt सस्पेंशन के बारे में, syrup के बारे में। वीडियो पूरा देखिएगा। देखिए, macbery xt एक ब्रांड आती है मैकलियोड्स कंपनी की। इसको डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं बड़े लोगों में, बड़े व्यक्ति में, तो सेल्फ यूज मत कीजिएगा। ये दोस्तों कई नामों से मिलती है। मैकबेरी प्लेन आती है, डीएक्स आती है, एलएस आती है और एक्सटी आती है। एक्सटी के बारे में जानेंगे। मैकबेरी एक जूनियर में भी आती है, छोटे बच्चों में चलती है, वहां पर चाइल्ड स्पेशलिस्ट डॉक्टर देते हैं। अब आते हैं भाई क्यों देनी पड़ती है। देखिए, इसकी जो प्राइस होती है एक सौ बीस रुपये एम आर पी के साथ ये सौ एम एल की एक प्लास्टिक की बोतल मिल जाएगी दवाई की दुकान पर। कभी भी सेल्फ यूज ना करें, वीडियो का मकसद सिर्फ इन्फॉर्मेशन देने का है। तो macbery xt के अंदर तीन कंटेंट आते हैं, तीन सोल्ट आते हैं। पहला है एम्ब्रोक्सोल, दूसरा है टर्बुटालाइन और तीसरा है ग्यूफिनसिन। दोस्तों, एम्ब्रोक्सोल एक मुकोलाइटिक सोल्ट होता है। ये वहां काम करता है जहां पर कफ विद मुकस होता है, यानी गीली खांसी होती है। अगर बलगम जमा हुआ है, बलगम है, कफ जम गया है, खांसी आ रही है, खांसी से बाहर नहीं आ रहा, वहां पर ये उस कफ को, चिपचिपाहट को कम कर देता है और कफ चिपकता नहीं है, फिर इजीली बाहर आ जाता है। तो कफ की चिपचिपाहट को कम कर कर, उसकी थिकनेस को कम करी कम कर कर एम्ब्रोक्सोल काम करता है। ये गीली खांसी में काम करता है। इनके अलावा दोस्तों टर्बुटालिन, टर्बुटालिन ब्रोंकोडाइलेटर होता है। ये जो एयरवेज होती है, जो सांस नली होती है, कई बार उसके अंदर कफ जम जाता है जो फेफड़ों तक ऑक्सीजन प्रोवाइड करती है। उसके कारण फिर अस्थमेटिक एलर्जी रहने लगती है या अस्थमाई बन जाता है, तो वहां पर कफ को बाहर निकालती है। अगर फेफड़ों में कफ जमा है, श्वास नली में कफ जमा है या नाक में कफ है जिसके कारण दम सा घुट रहा है, वहां पर टर्बोटालिन काम करता है। एयरवेज को क्लीन कर कर सांस लेना आसान बनाता है, यानी जो ए, सांस लेने की प्रक्रिया है उसमें काम करता है। अस्थमा की प्रॉब्लम में ये सबसे बढ़िया काम करता है। तीसरा है ग्यूफिनसिन। ग्यूफिनसिन एक्सपेक्टोरेंट होता है। कफ की जो स्टिकनेस होती है उसको कम करता है, जिससे कि कफ चिपकता नहीं है और इजीली बाहर आ जाता है, यानी एक्सपेक्टोरेंट है, कफ को पतला और ढीला कर कर बाहर निकालता है। देखिए, कफ के अलावा ये नॉर्मल जो एलर्जी होती है, नाक से पानी आ रहा है, गला खराब है, नाक जाम है, कोई एलर्जी है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो वहाँ पर भी ये काम करता कर देता है, यानी अस्थमेटिक एलर्जी में भी काम कर देता है। इसके डोज की बात करें तो पहले तो जो डॉक्टर ने दिया है उतनी डोज लेनी है, उतने दिन लेनी है। इसकी जो नॉर्मल डोज होती है बड़े लोगों में वो पाँच पाँच एम एल दिन में दो से तीन बार होती है। कुछ केसेज में दस एम एल तक जा सकती है, यानी दस एम एल एक साथ भी व्यक्ति ले सकता है। तो दिन में दो से तीन बार लेनी पड़ती है, करीब करीब पाँच छः दिन ये चलती है, उसके बाद ख़त्म हो जाती है, प्रॉब्लम भी ठीक हो जाती है।
तो देखिए, ये शुगर फ्री आती है, यानी अगर कोई पेशेंट को शुगर की मेडिसिन चल रही है, उसको शुगर है, तो वो भी इसका यूज़ कर सकता है। ये दोनों व्यक्ति के द्वारा यूज़ की जाने वाली syrup है। नॉर्मल व्यक्ति भी यूज़ कर सकता है, जिसको शुगर है वो भी इसका यूज़ कर सकता है। तो ये इसकी अच्छी बात है, इसमें फ्लेवर आता है तो कड़वी नहीं लगती। सावधानी की बात करें तो देखिए, प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग में डॉक्टर के द्वारा दी जाती है, वहाँ पर कभी भी सेल्फ यूज़ नहीं करना चाहिए। वैसे भी इसका कभी भी सेल्फ यूज़ नहीं करना चाहिए। ले सकते हैं प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग में, लेकिन डॉक्टर की सलाह से अच्छा रहता है। और अगर आपको लेने से ज़्यादा ही नींद वगैरह आती है तो गाड़ी चलाते समय इसकी डोज मत लीजिएगा। एल्कोहल के साथ भी कंज्यूम नहीं करनी चाहिए, नुकसान कर देती है। अगर आपको लेने के बाद स्किन रैशेज आ रहे हैं, आपको अर्टिकेरिया की प्रॉब्लम हो रही है, डायरिया हो रहा है, वॉमिटिंग, हेडेक ज़्यादा हो रहा है, नोजिया हो रहा है, चक्कर आते हैं, नींद आने में दिक्कत होती है, तो डॉक्टर को ज़रूर बताना चाहिए, इसके साइड इफेक्ट हो सकते हैं। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि सभी को यही हो, इनके अलावा भी हो सकते हैं। कई बार दस्त लग जाते हैं, कई बार स्किन रैशेज हो जाते हैं, लेकिन ये बहुत ही कम चांस में होते हैं, हर किसी में नहीं होते। बहुत ही बहुत ही कम चांस में ऐसा हो सकता है कि इसके साइड इफेक्ट हो जाए। तो दोस्तों, संपूर्ण रिव्यू था macbery xt सस्पेंशन यानी syrup के बारे में। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।